दोस्तों, मुझे YouTube पर वन ईयर टेन मंथ्स के अराउंड जो है वीडियोस बनाते हुए हो चुके हैं और अब मुझे अब जाके जो है यहाँ पे YouTube से first payment जो है मिलने वाली है। तो इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि मेरे को कितनी पेमेंट जो है वन ईयर टेन मंथ्स के बाद मिली है। साथ में बताऊंगा कि YouTube कितने व्यूज़ के जो है आपको कितने पैसे देता है। और थर्ड चीज़ है, यहाँ पे जो है मैंने अपनी first payment पे Giveaway रखा है, तो Giveaway की डिटेल्स जानने के लिए यार वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा। तो दोस्तों, आपको पता होगा कि YouTube की पेमेंट जो है विड्रॉ करने से पहले आपका जो है हंड्रेड डॉलर्स का थ्रेशोल्ड जो है क्रॉस होना चाहिए और मेरा अब जाके एक साल दस महीने बाद जाके जो है ये थ्रेशोल्ड जो है क्रॉस हुआ है। यहाँ पे मैं सबसे पहले आपको डैशबोर्ड की तरफ लेके चल देता हूँ। यहाँ पे जो है आप देख सकते हैं कि मेरे को अराउंड पाँच सौ रुपये पर मंथ के अराउंड जो है यहाँ पे YouTube से अर्निंग हो पा रही है और यहाँ पे मेरे जो है लगभग थर्टी थाउजेंड के अराउंड जो है व्यूज़ पर मंथ आते हैं। तो अब यहाँ पे जो है ये तो इस लास्ट ट्वेंटी एट डेज का जो है यहाँ पे आपको analytics दिख रहा है। मैं आपको यहाँ पे जो है लाइफ टाइम की अर्निंग यहाँ पे दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे जैसा कि आप देख सकते हैं कि मेरे को अराउंड जो है 1.1 मिलियन व्यूज़ जो है यहाँ पे गेन हुए हैं और यहाँ पे मुझे जो है YouTube से 7900 के अराउंड जो है पेमेंट जो है मिलने वाला है। दोस्तों, यहाँ पे टोटल 1.1 मिलियन व्यूज़ में से अगर आप 200 के या 300 के के अराउंड तो वैसे ही हटा दीजिए, क्योंकि यहाँ पे 4000 वॉच आवर्स करते करते इतने व्यूज़ जो हैं लगभग हो जाते हैं। तो इस चीज़ को अगर आप साइड रख देते हैं तो मेरे को जो है 800 के के अराउंड के जो है पे आउट हुआ है यहाँ पे 7900 और ये जो है अगर कंपेयर करा जाए तो काफ़ी ज़्यादा कम है। और मैं आपको यहाँ पे चैनल के इंप्रेशंस भी दिखाऊँ तो यहाँ पे 10.3 मिलियन के अराउंड जो है चैनल के इंप्रेशंस हैं। तो यहाँ पे इंप्रेशंस काफ़ी ज़्यादा सही गए हैं वीडियोस के। और यहाँ पे आप सब्सक्राइबर्स गेन देखेंगे तो मेरे को अराउंड 5700 के अराउंड जो है सब्सक्राइबर्स अभी करंटली हैं। और दोस्तों, सब्सक्राइबर से याद आया, अगर आप चैनल पर नए हैं तो यार ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा और नोटिफिकेशन कॉल पे कर दीजिएगा, जिससे जो भी वीडियो हम डालेंगे तुरंत आपका उसकी नोटिफिकेशन आ जाएगी। तो दोस्तों, लगभग आपने जो है यहाँ पे जितनी अर्निंग YouTube देता है व्यूज़ के अकॉर्डिंग आपने अभी देख ली होगी। इनिशियली ये जो है अर्निंग वेरी करती है यूट्यूबर टू यूट्यूबर या फिर वीडियोस टू वीडियोस, क्योंकि यहाँ पे हर एक कीवर्ड पे जो है अलग अलग सीपीसी रेट होते हैं और साथ में YouTube की व्यूज़ के अकॉर्डिंग जो है यहाँ पे सीपीसी वाले एड्स लगाता है। सीपीसी यहाँ पे बताऊँ तो कॉस्ट पर क्लिक होता है।
जो जो एड्स जो हैं ज़्यादा आपके क्लिक के पैसे देते हैं वो वाले एड्स उन्हीं वीडियोस पे लगते हैं जिन पर ज़्यादा व्यूज़ होते हैं और उन्हीं चैनल्स पे जो है अच्छा खासा अर्निंग हो पाता है या सीपीसी इंक्रीज़ होती है जिन पे जो है अच्छे खासे व्यूज़ आते हैं। तो एट अगर आप स्टार्ट कर रहे हैं youtube तो स्टार्टिंग में जो है youtube इतना ज़्यादा अमाउंट नहीं देता है। और मैंने आपको जो है अभी व्यूज़ के अकॉर्डिंग जो है यहाँ पे सारा कुछ दिखा दिया है कि कितना अमाउंट जो है youtube कितने व्यूज़ पर देता है। और दोस्तों मैं एक चीज़ और कहना चाहूँगा कि काफ़ी क्वेश्चन आ रहे थे कि आपने जो Camera है कैसे परचेज़ करा है, youtube money से परचेज़ करा है क्या? तो यहाँ पे मैं ये क्लियर कर देना चाहता हूँ, youtube earning तो मैंने आपको दिखा दिया, youtube earning से परचेज़ नहीं करा है। मैं जॉब भी करता हूँ तो मैंने उसकी जो है मेरे को सैलरी मिलती है तो उससे जो है मैंने ये परचेज़ करा है।
दोस्तों जो NAXON TECH पे नए व्यूअर्स हैं शायद उन्हें ना पता हो कि हम अभी तक जो है चार से पाँच बार जो है सेटअप चेंज कर चुके हैं और हमारा हमेशा यही रहता है कि हम किसी तरीके से जो अपने व्यूअर्स हैं उनको अच्छे से अच्छा कंटेंट यहाँ पे दे पाएँ। हमने यहाँ पे ऑडियो क्वालिटी इंप्रूव करने के लिए Mic इंप्रूव करा, वीडियो क्वालिटी के लिए Camera लिया है यहाँ पे हम मिररलेस Camera, और अब एडिटिंग भी धीरे धीरे इंप्रूव कर रहे हैं। और हमारा ऑलवेज यही प्राइम फोकस रहता है कि हम व्यूअर्स को जो है एक अच्छा सा जो है वीडियो एक्सपीरियंस प्रोवाइड करा सकें। और बाकी आप मुझे जो है कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं कि हमें अपनी वीडियोस में जो है क्या इंप्रूव करने की ज़रूरत है और हम ज़रूर जो है उस पर काम करेंगे और उसे अपनी नेक्स्ट वीडियो से जो है इम्प्रूव करना शुरू।
दोस्तों जैसा कि वीडियो के स्टार्टिंग में मैंने बोला था कि यहाँ पे हम इस वीडियो में Giveaway करने वाले हैं, तो Giveaway में हम यहाँ पे करने वाले हैं एक Camera Stand या एक फ़ोन या Camera Stand का, और दूसरा जो चीज़ है वो है यहाँ पे बोया B Y M one lapel mic. ये दोनों चीज़ें यार एक नेसेसिटी होती है एक स्टार्टिंग यूट्यूबर की, तो इन दोनों चीज़ों का जो है मैं Giveaway कर रहा हूँ इस वीडियो में। और यहाँ पे आपको Giveaway में पार्टिसिपेट करने के लिए क्या करना है, आपको नीचे जो है gleam डॉट आई ओ का लिंक मिल जाएगा, आपको वहाँ पे ऐसे स्टेप्स फॉलो करने हैं। उन स्टेप्स को फॉलो करने के बाद आप जो है Giveaway में पार्टिसिपेट कर चुके हैं। और दोस्तों विद इन अ वीक जो है यहाँ पे Giveaway का रिजल्ट भी आ जाएगा। Facebook, Twitter, Insta और youtube चारों ही प्लेटफॉर्म्स पे जो है हम यहाँ पे शेयर कर देंगे कौन है Giveaway के विनर्स। और दोस्तों इन द एंड मैं यही कहना चाहूँगा, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो ज़रूर वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। बने NAXON TECH के साथ फ्यूचर में अच्छी वीडियोज़ आती रहेंगी।